Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। बात करेंगे आज यहाँ पे हम लोग प्रैक्टिस सेशन नंबर फाइव की, जो कि आपका मॉडल पेपर पर बेस्ड होने वाला है। इट मींस यहाँ पे वेरियस शिफ्ट से पूछे गए अलग अलग अगर हम बात करें क्वेश्चंस देखने को आपको मिलेंगे, साथ ही साथ कुछ आपको मॉडल क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे जो कि आपकी अपकमिंग एग्जाम के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो बात करें अगर हम सेशन की, तो आप सभी को पता है कि आपको किस प्रकार से हमारे साथ जुड़ना है, यानी कि आप सभी को कॉपी और पेन लेकर के हमारे साथ में जुड़ना है सेशन में, और साथ ही साथ लास्ट में आपको कमेंट करके बताना है कि पूछे गए 25 प्रश्नों में से आपके कितने प्रश्नों के उत्तर सही हुए। और जैसा कि आपने देखा कि सेशन नंबर वन, सेशन नंबर टू, तो धीरे धीरे हमने क्या किया, स्पीड बूस्टअप पे भी काम किया। और अगर हम बात करें बेसिक जो आपका कॉन्सेप्ट होता है वो यहाँ पे हम लोग डिस्कस नहीं करते हैं, कुछ एडिशनल अगर पॉइंट्स हैं किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन से रिलेटेड तो वो जरूर हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन का पहला क्वेश्चन अगर हम बात करें तो मैथमेटिकल ऑपरेशन है जो कि आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। तो फटाफट से सभी को क्या करना है, हमारे साथ साथ क्वेश्चन बनाना है। तो बात करें अगर यहाँ पे हम प्रायोरिटी की, तो प्रायोरिटी हमें पता है कि लास्ट में इक्वल्स टू और डिवीजन करने पर यानी कि डिवाइड करने पर हमें जो नंबर है वो पॉइंट में नहीं मिलेगा, तो हम उस ऑप्शन को पहले क्या करेंगे, प्रीफर करेंगे। तो अगर यहाँ पे हम ऑप्शन नंबर एक की बात करें तो 175 डिवाइड बाई 25 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक होल वैल्यू हमें मिल रही है, इसलिए हम इस ऑप्शन के साथ में जाएंगे। तो यहाँ पे वैल्यू मिल जाएगी हमें कितना, सेवन, फिर आपको देखने को मिलेगा प्लस का फाइव, फिर आपको देखने को मिलेगा मल्टीप्लाइड बाई ट्वेंटी, फिर आपको देखने को माइनस का थ्री और multiplied by ten equals to seventy seven. BODMAS के रूल के अकॉर्डिंग हम आ, चलेंगे यहाँ पे। तो पहले हमने क्या किया, डिवाइड कर लिया। अब यहाँ पे हम बात करेंगे मल्टीप्लिकेशन की, तो ये वैल्यू हो जाएगी आपकी कितनी, हंड्रेड, यहाँ पे हो जाएगा माइनस का थर्टी, ये हो जाएगा सेवन। तो वन हंड्रेड सेवन में से माइनस का थर्टी करोगे तो वैल्यू मिलेगी आपको कितनी, सेवेंटी सेवन, यानी कि ये आपका पहला ही ऑप्शन यहाँ पे सही होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। बात करेंगे यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगले यदि हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे नंबर्स के बीच में जो रिलेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है वही रिलेशन दिए गए विकल्पों में से किन विकल्प में आपको देखने को मिल रहा है नंबर्स के बीच, ये आपको फाइंड करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम यहाँ पे नंबर्स के बीच रिलेशन की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नाइन इंटू फाइव की अगर हम बात करें तो हो जाएगा फोर्टी फाइव, प्लस का इलेवन लेते हैं तो हमें मिल जाएगा कितना, फिफ्टी सिक्स। अब क्या इस लॉजिक से यहाँ पे कोई नंबर बनता हुआ दिखाई दे रहा है? तो यहाँ पे जो हमें सिंपल सा लॉजिक देखने को मिला, जो हम क्या करते हैं इन जनरल सोचते हैं जिस प्रकार से उस प्रकार से हम यहाँ पे लॉजिक को अप्लाई करके देखेंगे। तो आठ सत्ते छप्पन हो जाएगा और छह छप्पन में क्या करोगे यहाँ पे ग्यारह ऐड करोगे तो अट्ठारह नहीं मिलने वाला है। बारह चौक अड़तालीस ऑलरेडी नंबर ज्यादा हो रहा है, ग्यारह छक्के छाछठ में ग्यारह आप जोड़ोगे तो आपको एट्टी फाइव नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे सत्रह तीन इक्यावन और नंबर आपका काफी ज्यादा है, यानी कि इस लॉजिक से यहाँ पे क्वेश्चन बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और क्या यहाँ पे लॉजिक दिया हुआ हो सकता है? तो लॉजिक की अगर हम बात करें तो हम दोनों नंबर्स के बीच के अगर डिफरेंस की बात करते हैं तो नाइन और फाइव का डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है फोर, और दोनों नंबर्स का अगर हम सम की बात करते हैं तो हमें मिल रहा है देखने को फोर्टीन, और फोर्टीन इंटू अगर हम फोर करते हैं तो नंबर हमें मिल जा रहा है कितना, फिफ्टी सिक्स।
तो देखते हैं क्या इस प्रकार से यहाँ पे कोई हमें नंबर्स के बीच में लॉजिक देखने को मिल रहा है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे एट और सेवन के बीच के डिफरेंस की, तो एट और सेवन के बीच में वन का डिफरेंस है और दोनों का अगर हम मल्टीप्लाई ऐड करके मल्टीप्लाई करें तो यहाँ पे वैल्यू हमें मिले कितनी, फिफ्टीन, जो कि देखने को नहीं मिल रही, यानी कि ऑप्शन बनता हुआ हमें दिखाई नहीं दे रहा। और जरूरी नहीं कि इस लॉजिक से यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन है वो बन ही जाए। बात करेंगे अगर हम यहाँ पे बारह और चार के डिफरेंस की, तो इनके बीच में आठ का डिफरेंस है और दोनों को सम करेंगे तो सोलह हो जाएगा, वैल्यू कहीं ज्यादा आएगी आपके थर्टी टू के कंपैरिजन में। ग्यारह और छह की बात करें तो पांच का अंतर, और यहाँ पे अगर हम बात करें ग्यारह प्लस छह की तो हो जाएगा सत्रह, और सत्रह इंटू पांच करोगे तो वैल्यू मिलेगी एट्टी फाइव, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका करेक्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है इस लॉजिक के तहत, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। बात करेंगे यहाँ पे हम लोग अगले प्रश्न की। अगेन आपको अगला प्रश्न नंबर पर बेस्ड, और नंबर पर बेस्ड क्वेश्चन के लिए मैंने आपको हर एक सेशन में बताया है कि जो आपका कमांड है नंबर्स के स्क्वायर्स पर, नंबर के क्यूब पर, इनके कुछ एडिशन सब्ट्रैक्शन या आसपास के नंबर पे आपका बेहतर होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम बात करें दिए गए नंबर्स की तो 180, 294 और 448, यानी कि अगर हम 180 की बात करें तो नंबर को देख के कुछ समझ में आ रहा है, यानी कि अगर हम बात करें 180 की तो अगर आपने इस प्रकार के क्वेश्चंस बनाए हैं तो आप इन नंबर्स के साथ में फैमिलियर हो जाएंगे, नहीं बनाए हैं तो आप हमारे साथ में सेशन में जुड़े हैं तो ऑब्वियस सी बात है आप इस प्रकार के नंबर्स के साथ में फैमिलियर होने वाले हैं। और एग्जाम में यदि आपको इस प्रकार के लॉजिक पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलता है तो ये मान के चलिए अगर आप ऐसे प्रश्नों को नहीं बना चुके हैं तो फिर वो आपसे बनने से रहे। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे 180 की, तो 180 जो होता है वो आपका यहाँ पे 6 का क्यूब माइनस सिक्स का स्क्वायर। इसी प्रकार अगर मैं यहाँ पे 294 की बात करें, 6 के क्यूब की बात करें तो 216 माइनस क्या करेंगे यहाँ पे 36, वैल्यू मिल जाएगी हमें कितनी 180, क्लियर। इसी प्रकार यहाँ पे आपको 7 का क्यूब यानी कितना 343 माइनस फोर्टी नाइन, तेरह में से नौ गए चार, यूनिट डिजिट से ही आप यहाँ पे कंफर्मेशन करते हुए चलेंगे। यहाँ पे अगर हम बात करें तो 8 के क्यूब की बात करें तो 512 और 8 के स्क्वायर की बात करें तो चौंसठ, बारह में से चार गए आठ, यूनिट डिजिट यहाँ पे आपको 8 देखने को मिल रही है, आगे आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे अगर हम बात करें दिए गए विकल्पों की तो यहाँ पे भी हम यूनिट डिजिट से ही क्या करेंगे, ऑप्शंस को वेरीफाई करेंगे, क्योंकि इस प्रकार के लॉजिक पर बेस्ड अगर आपने क्वेश्चन बनाया है तो ऑब्वियस सी बात है आपको यहाँ पे जानकारी है कि यह भी एक लॉजिक है, इस लॉजिक के तहत भी हमसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें 225 की तो 225 आपका यहाँ पे अगर हम बात करें 5 के क्यूब की तो 5 का क्यूब होता है आपका 125, तो यहाँ पे आपका बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पे अगले अगर हम नंबर की बात करें तो जब पहला ही यहाँ पे नंबर हमें बनता हुआ नहीं दिखाई दे रहा, यानी कि किसी पर्टिकुलर नंबर के क्यूब और स्क्वायर का अंतर हमें बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, तो हम यहाँ पे मूव ऑन करेंगे अगले ऑप्शन पे। अगले ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखने को मिल रहा है हमें 648, 600 की बात करें तो यहाँ पे 9 का जो आपका क्यूब होता है वो कितना होता है 729, और अगर हम बात करें नाइन के स्क्वायर की तो कितना होता है एट्टी वन, तो नौ में से एक जाएगा तो बचेगा आठ, यानी कि यूनिट डिजिट यहाँ पे आठ बन रही है। फिर यहाँ पे अगर हम बात करें तो बारह में से आठ जाएगा तो बचेगा आपका कितना चार, और यहाँ पे बचेगा छह, यानी कि छह सौ अड़तालीस यहाँ पे आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगला अगर हम बात करें यहाँ पे नौ सौ, तो नौ सौ के पास आपका होता है दस का क्यूब, दस के क्यूब की वैल्यू होती है एक हज़ार और दस के स्क्वायर की वैल्यू होती है हंड्रेड, तो यहाँ पे आपको वैल्यू नौ सौ बनती हुई दिखाई देगी जो कि यहाँ पे आपको मिल रही है। अगला अगर हम बात करें तो दस हो गया, दस के बाद आपका आएगा ग्यारह, ग्यारह का जो आपका क्यूब होता है वो होता है तेरह इकतीस, और ग्यारह के स्क्वायर की वैल्यू होती है एक सौ इक्कीस, तो एक में से एक गया जीरो, तीन में से दो गया एक, तीन में से एक गया दो और एक, यानी कि बारह सौ दस। तो सही विकल्प की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही विकल्प हो जाएगा आपका पूछे गए प्रश्न के लिए। यानी कि आपने देखा यहाँ पे नौ का क्यूब माइनस नौ का स्क्वायर, दस का क्यूब माइनस दस का स्क्वायर और ग्यारह का क्यूब माइनस ग्यारह का स्क्वायर, इस प्रकार से आपको यहाँ पे नंबर्स बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको दिया गया था छह का क्यूब माइनस छह का स्क्वायर, सात का क्यूब माइनस सात का स्क्वायर और आठ का क्यूब माइनस आठ का स्क्वायर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका यहाँ पर पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो मैंने कहा लास्ट फोल्ड पे हम लोग क्या करेंगे, मिरर लगाएंगे। लास्ट फोल्ड पर आप मिरर लगाएंगे तो इस वाले हिस्से को ये क्या करेगा, कवर अप करेगा, यानी कि यही आकृति आपको यहाँ पे भी बनती हुई दिखाई देगी इस प्रकार से। क्लियर। अब जब इसको हम यहाँ से ओपन करेंगे तो इस पोर्शन को कवर करेगा और यहाँ से ओपन करेंगे तो क्या करेगा, इस पोर्शन को कवर अप करेगा। तो इस प्रकार से अगर हम ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो रहा है, सही विकल्प आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसको आप ओपन करेंगे तो चारों हिस्सों में आपको इस प्रकार से आकृति बनती हुई दिखाई देगी। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो एम्बेडेड फिगर पर बेस्ड आपका क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो फटाफट से स्ट्रक्चर हम लोग ड्रॉ करके देखते हैं। जैसा कि रोटेशन नॉट अलाउड आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो कहाँ कहाँ आकृति देखने को मिल सकती है। तो अगर हम बात करें इस हिस्से की, तो इस हिस्से में एक लाइन तो यहाँ मिल गई और एक लाइन यहाँ मिल गई, जैसा कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर आप ध्यान दें तो इस वाली लाइन के ये बिल्कुल मिड में है, जबकि यहाँ पे मिड में नहीं है। लेकिन अगर अगर हमें कोई और दूसरा विकल्प नहीं देखने को मिलता तो हम इस विकल्प को क्या करेंगे, प्रेफर करेंगे। इस वाले ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये आकृति हम कहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन लाइन नहीं दिखाई दे रही। यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं लेकिन लाइन दिखाई नहीं दे रही है। यहाँ पे भी हम ड्रॉ कर सकते हैं लेकिन लाइन यहाँ पे बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है। चलिए बात करें अगले विकल्प की, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस प्रकार से हम स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर सकते हैं और एक लाइन यहाँ पे और एक लाइन यहाँ पे, यानी कि बिल्कुल मिड में हमें लाइन बनती हुई दिखाई दे रही है जिस प्रकार से यहाँ पे बनना चाहिए। यानी कि अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी को हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे प्रेफर करेंगे। बाकी अगर हम इस विकल्प की बात करें तो यहाँ पे लाइन हमें बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, यानी कि करेक्ट ऑप्शन की अगर हम बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करेंगे यहाँ पे अगले क्वेश्चन की, प्रोफेसर, स्नातकोत्तर और कार्यरत। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे दिए गए विकल्पों की, तो जो आपका प्रोफेसर है वो डेफिनेटली क्या होगा, कार्यरत होगा। तो सारे के सारे प्रोफेसर क्या होंगे, कार्यरत होंगे। और यहाँ पे अगर हम बात करें स्नातकोत्तर की, तो कुछ प्रोफेसर आपके स्नातकोत्तर हो भी सकते हैं और कुछ नहीं भी हो सकते, कुछ स्नातकोत्तर आपके कार्यरत हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। तो इस प्रकार यहाँ पे आपका जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो बनेगा आपका ऑप्शन नंबर सी। बात करेंगे यहाँ पे हम लोग अगले क्वेश्चन की। अगेन अगला क्वेश्चन आपका सीरीज पर बेस्ड है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, दूसरा वाला तरीका अप्लाई करके देखेंगे। जैसे कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है पी ई और उसके बाद में आपको एक एलिमेंट छोड़ करके जेड देखने को मिल रहा है, यानी कि चार एलिमेंट यहाँ पे आपको इस प्रकार से देखने को मिल रहे हैं। तो P और अगर हम बात करें यहाँ पे ई फिल करते हैं तो एक एलिमेंट छोड़ करके Z आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यानी कि ई को हम यहाँ पे फिल कर सकते हैं। अगेन अगर यहाँ पे हम बात करें Z के बाद में P देखने को मिला, फिर ई देखने को मिला, तो Z के बाद में P फिर E, L के बाद में यहाँ पे आपको अगेन Z देखने को मिलेगा और Z के बाद P E फिर यहाँ पे L और Z की अगर हम बात करें तो Z के बाद अगेन यहाँ पे आपको P देखने को मिलेगा। तो जहां पे आपके ग्रुप्स में एलिमेंट होंगे, यानी कि मल्टीपल एलिमेंट एक साथ दिखाई दें, तो वहां से भी आप इसको उठा सकते हो। बाकी ग्रुपिंग वाला तरीका भी मैंने आपको बताया है लेक्चर में भी, साथ ही साथ सेशन में भी। यहाँ पे बचे हुए एलिमेंट की बात करें तो L हो जाएगा, E L Z P E, इस प्रकार से यहाँ पे आपका ग्रुप बनता हुआ दिखाई, चार चार की ग्रुपिंग आपको बनती हुई दिखाई दे रही है, E L Z P, clear. तो अगर हम बात करें यहाँ पे सही विकल्प की तो L E P Z, L E P Z यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो कॉन्जुगेट पेयर पार्टीशन की बात करें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे आपको सिनोनिम्स देखने को मिल रहे हैं, यानी कि समानार्थी शब्द देखने को मिल रहे हैं। संयुग्म जोड़ी तो विभाजन का संबंध किससे हो जाएगा, बांटना से हो जाएगा। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की, लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो यहाँ पे अगर हम इसको अरेंज करते हैं एक लॉजिकल मैनर में तो country, furniture, forest, wood, trees. तो हमें पता है कि पहले फॉरेस्ट होगा, फिर ट्रीज होंगे, फिर वुड होंगे। यानी कि अगर हम बात करें तीन तीन के बाद पांच, पांच के बाद चार और फिर यहाँ पे होगा दो, यानी कि पहले नंबर पर अगर हम बात करें तो कंट्री यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो एक तीन पांच चार दो, एक तीन पांच चार दो, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा। यानी कि पहले जंगल होगा, जंगल में क्या होंगे, पेड़ होंगे, पेड़ से हमें मिलेगी लकड़ी और लकड़ियों से बनेगा फर्नीचर। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की। ऑड वन आउट पर बेस्ड क्वेश्चन है। स्ट्रीम की अगर हम बात करें तो छोटी सकरी नदी, नहर, नदी और घाटी, यानी कि अगर हम घाटी को छोड़ दें तो बाकी तीन के तीनों आपके क्या हैं, वाटर बॉडीज हैं या कह सकते हैं सोर्स ऑफ वाटर है। जबकि आपका वैली क्या हो जाएगा यहाँ पे डिफरेंट हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका राइट आंसर बनेगा। बात करते हैं अगले प्रश्न की, नंबर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पे 132 और 156 की अगर हम बात करें तो नंबर सीरीज बनाने का जो हमारा बेसिक तरीका है वो वही रहने वाला है, यानी कि सबसे पहले हम यहाँ पे काम करेंगे डिफरेंस पे। तो अगर हम बात करें 132 और 156 के डिफरेंस की तो यहाँ पे आपको 6 में से 2 गया 4, 5 में से 3 गया 2, यानी कि 24 का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अगले में हम लेंगे x का डिफरेंस, अगले में हम लेंगे y का डिफरेंस और x प्लस वाई की वैल्यू यहाँ पे हम निकालेंगे। आगे की अगर हम बात करें यहाँ पे तो 30 का अंतर देखने को मिल रहा है और यहाँ पे आपको 32 का अंतर देखने को मिल रहा है। X प्लस वाई के अगर हम अंतर की बात करें यहाँ पे तो छप्पन, चार, साठ और 50, यानी कि यहाँ पे आपको चौवन का अंतर देखने को मिल रहा है। इन चौवन को हम इस प्रकार से विभाजित करेंगे कि एक प्रॉपर सीरीज में आपको बनता हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें 26 और 28 की, तो 24 के बाद में 26, 26 के बाद में 28, 28 के बाद में 30 और फिर 32, एक प्रॉपर आपको सीक्वेंस बनता हुआ दिखाई दे रहा है। या तो आप 210 में से 28 को माइनस कर लीजिए, या तो 156 में से आप क्या करिए 26 को ऐड कर दीजिए। तो 156 में अगर आप 26 को ऐड करेंगे तो यूनिट डिजिट मिलेगा आपको 2, यानी कि एक ही विकल्प यहाँ पे आपको यूनिट डिजिट 2 के साथ में दिखाई दे रहा है। आंसर की अगर हम बात करें तो हो जाएगा 182। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि हम प्रश्न की बात करें तो ब्लड रिलेशन पर बेस्ड आपका क्वेश्चन दिखाई दे रहा है और क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है। तो करना क्या है, दी गई जानकारी के अनुसार हमें केवल क्या करना है, स्ट्रक्चर को ड्रॉ करना है। तो फटाफट से स्ट्रक्चर को ड्रॉ करते हैं। एक परिवार में दो जोड़े हैं, यानी कि टू यहाँ पे क्या है, कपल्स है। आगे की हम बात करें तो कोमाली के दो बच्चे हैं, मधुरी, चलो कोमाली बना लेते हैं, कोई एक बंदी है कोमाली, उसके क्या है, दो बच्चे हैं। आगे की अगर हम यहाँ पे बात करें तो बोला गया है मधुरिमा ओम प्रकाश की पत्नी है, यानी कि अगर हम बात करें मधुरिमा की तो मधुरिमा पत्नी है किसकी, ओम प्रकाश की। स्पेस थोड़ा सा और चाहिए, चलो यहाँ पे बनाते हैं।
कोमाली के दो बच्चे हैं और मधुरिमा क्या है, ओम प्रकाश की पत्नी है। तो ये हो गई आपकी मधुरिमा और ये पत्नी है किसकी, ओम प्रकाश की। चलिए आगे की अगर हम यहाँ पे बात करें, मधुरिमा ओम प्रकाश की पत्नी है जो मणि के भाई हैं। तो ओम प्रकाश क्या है यहाँ पे, मणि के भाई हैं। तो यहाँ पे हमने लिख लिया मणि। क्लियर। सॉरी, यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो मणि का जेंडर क्लियर नहीं होगा, भाई कौन है, ओम प्रकाश है, तो यहाँ पे इसलिए अभी मणि का जेंडर यहाँ पे क्लियर नहीं हो रहा, लेकिन ये पता है कि ओम प्रकाश क्या है, मणि के भाई हैं। तो भाई हैं ओम प्रकाश, इसलिए ओम प्रकाश का तो जेंडर क्लियर होगा, लेकिन मणि का जेंडर क्लियर अभी नहीं होगा। आगे की अगर हम बात करें यहाँ पे तो बोला गया है पिंकी कोमाली की बेटी है। पिंकी क्या है, कोमाली की बेटी है, यानी कि यहाँ पे इनका एक बेटी की अगर हम बात करें तो कौन हो गई, पिंकी हो गई। इनके दो बच्चे थे, एक का यहाँ पे जानकारी हमें मिल चुकी है कि पिंकी क्या है, कोमाली की बेटी। आगे की अगर हम बात करें तो उर्मिला संजू की बहन है जो ओम प्रकाश का पुत्र है। तो ओम प्रकाश का पुत्र कौन है, संजू। ओम प्रकाश का पुत्र हो गया यहाँ पे आपका संजू। और आगे की अगर हम बात करें तो बोल रहा है उर्मिला क्या है, संजू की बहन है, तो ये हो जाएगी कौन, उर्मिला। आगे की अगर हम बात करें तरुण मधुरिमा, आगे की हम बात करें तरुण मणि का पुत्र है जो एक पुरुष है। तरुण क्या है, मणि का पुत्र है जो एक पुरुष है। तो मणि की अगर हम बात करें तो मणि क्या हो जाएगा, male member of the family हो जाएगा। इनके पुत्र की अगर हम बात करें तो कौन है, तरुण है। क्लियर। अब हमें क्या करना है, इन स्ट्रक्चर्स को मर्ज करना है आपस में। तो किस प्रकार से हम यहाँ पे मर्ज कर सकते हैं, तो जैसा कि बोला गया था कि दो मैरिड कपल्स हैं, दो विवाहित जोड़े हैं, और यहाँ पे स्ट्रक्चर में जो भी मेंबर्स के बारे में हमें जानकारी दी गई है वो सभी मेंबर्स यहाँ पे देखने को मिल रहे स्ट्रक्चर में, बशर्ते हमें क्या करना है, स्ट्रक्चर को मर्ज करना है। तो स्ट्रक्चर को हम किस प्रकार से यहाँ पे मर्ज कर सकते हैं, तो स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो देखिए मैरिड कपल एक ही दिखाई दे रहा है। यहाँ पे हम मणि को कुमाली के साथ में मर्ज कर सकते हैं। कुमाली क्या हो जाएगी, female member of the family हो जाएगी। ये हो जाएगा आपका मणि। मणि के भाई कौन है, ओम प्रकाश। इस स्ट्रक्चर को मैं चलिए, तो अगर हम बात करें मणि के भाई कौन हो जाएंगे, ओम प्रकाश। ओम प्रकाश किसके साथ मैरिड है, तो मधुरिमा के साथ मैरिड है।
ओम प्रकाश के पुत्र की अगर हम बात करें तो कौन है? संजू। संजू की बहन की हम बात करें तो कौन हो जाएगी? उर्मिला। और अगर हम बात करें मणि के पुत्र की तो हो जाएगा कौन? तरुण। तो यहाँ पे इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि कोमाली के दो संतान है, एक हो गई पिंकी, दूसरा कौन हो जाएगा यहाँ पे? तरुण हो जाएगा। और बाकी की सारी की सारी कंडीशन यहाँ पे आपकी सेटिस्फाई हो रही है। अब हम बात करेंगे प्रश्न की। प्रश्न में पूछा गया कोमाली, मधुरिमा कोमाली से किस प्रकार संबंधित है, तो ये इनके कौन हो जाएंगे? ब्रदर इन लॉ। और इनकी वाइफ की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगी? सिस्टर इन लॉ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो अगर हम बात करें प्रश्न की तो थोड़ा सा लेंदी जरूर है, लेकिन आप आसानी से बना सकते हैं। अगर फैमिली ट्री पर बेस्ड आपने कॉन्सेप्ट पढ़ रखा है तो बस मैंने आपको जो भी बेसिक जानकारी वहां पे बताई है, ऑप्शन का जो प्रेफरेंस बताया है, उसको अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आप आसानी से क्वेश्चन को बना पाएंगे। बात करते हैं यहाँ पे हम लोग अगले पूछे गए प्रश्न की। अगेन यहाँ पे ऑड वन आउट पर बेस्ड क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है और नंबर्स में से आपको पहचानना है कि कौन सा वाला नंबर यहाँ पे अलग देखने को मिल रहा है। तो पहला तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, नंबर्स की अगर बात करें तो यहाँ पे वेरियस लॉजिक्स के तहत आपको नंबर्स देखने को मिलते हैं। जैसे सारे के सारे नंबर्स किसी एक पर्टिकुलर नंबर का मल्टीपल हो सकते हैं। प्राइम नंबर पर बेस्ड यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट देखने को मिल सकता है, ऑड और इवन पर बेस्ड यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट देखने को मिल सकता है। तो ऑड और इवन के बेस पर देखें तो हमें डायरेक्ट ही प्रेफर नहीं करना होता है, प्राइम नंबर पर बेस्ड यहाँ पे कॉन्सेप्ट को भी हम लोग प्रेफरेंस दे सकते हैं। हम लोग यहाँ पे सम ऑफ डिजिट पर बेस्ड कॉन्सेप्ट को भी प्रेफरेंस दे सकते हैं। तो नंबर्स की अगर मैं बात करूं तो जैसा कि मैंने कहा कि नंबर्स को देख करके आपको समझ में आना चाहिए, नंबर्स पे आपकी जो कमांड है वो बेहतर होनी चाहिए। यानी कि नंबर अगर आपने यहाँ पे देखा तो आपको पता चलना चाहिए कि किस पर्टिकुलर नंबर के आसपास का स्क्वायर या क्यूब यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर हम बात करें बाईस दस की तो हमें पता है इक्कीस सत्तानवे किसका क्यूब होता है, तेरह का। और इसमें जब हम तेरह ऐड कर देंगे तो हमें नंबर मिल जाएगा बाईस दस। इसी प्रकार जब हम बात करते हैं दो सौ बाईस की तो हमें पता है दो सौ सोलह क्यूब होता है किसका, छह का। और इसमें जब हम छह ऐड कर देंगे तो यहाँ पे नंबर मिल जाएगा हमें दो सौ बाईस। इसी प्रकार अगर हम बात करें सत्रह अट्ठाईस की तो हमें पता है सत्रह अट्ठाईस किसका क्यूब होता है, तो सत्रह अट्ठाईस क्यूब होता है यहाँ पे बारह का। और सत्रह अट्ठाईस में हम बारह ऐड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा सत्रह चालीस। जबकि हम बात करें सत्ताईस चौवालीस की, टू सेवन डबल फोर हमें पता है किसका क्यूब होता है, फोर्टीन का। और इसमें आप फोर्टीन ऐड करोगे तो टू फिफ्टी वन यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, यानी कि वैल्यू मिलेगी आपको कितनी, टू टू फिफ्टी एट, जबकि यहाँ पे आपको टू फिफ्टी वन दिखाई दे रहा है। तो आंसर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर? तो आपने देखा कि वेरियस सेट में इवन जब हम लोगों ने सीजीएल पर बेस्ड प्रीवियस ईयर का सेट उठाया, हमने सीएचएसएल पर बेस्ड प्रीवियस ईयर का सेट उठाया, इवन मॉडल पेपर की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो आपको हर एक जगह पर जो भी ऑड वन आउट या फिर नंबर पर बेस्ड आपको जो क्वेश्चन बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे स्क्वायर और क्यूब का काफी इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। तो मैं फिर से कहूंगा कि इन नंबर्स पर अच्छे से आप कमांड बनाइए ताकि एग्जाम में जाने के बाद आपको किसी प्रकार की कोई कठिनाई ना हो और आपको कसम खा के एक ही क्वेश्चन पर ना बैठना पड़े। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो इन नंबर्स के बीच में क्या रिलेशन आपको देखने को मिल रहा है। तो अगर हम नंबर्स की बात करें तो अगेन यहाँ पे 22 का स्क्वायर होता है कितना, चार सौ चौरासी, फोर एट्टी फोर प्लस सिक्स कर दिए तो हमें मिल गया फोर नाइनटी। इक्कीस की बात करें तो इसका स्क्वायर होता है कितना, चार सौ इकतालीस प्लस सिक्स कर दिए तो मिल गया चार सौ सैंतालीस। पच्चीस के स्क्वायर की बात करें तो छह सौ पच्चीस, चार सौ इकतालीस प्लस छह किए तो मिल गया कितने, चार सौ सैंतालीस। फिर पच्चीस का स्क्वायर होता है छह सौ पच्चीस प्लस छह कर दिए तो हो गया छह सौ इकतीस। तीस का स्क्वायर होता है नौ सौ प्लस छह करोगे तो मिलेगा नौ सौ आठ, यानी कि आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी। बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो घोड़े की आवाज की अगर हम बात करें तो हिनहिनाना, और यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा वाला सुमेलित है। तो इसके ऊपर भी हम लोगों ने डिटेल में डिस्कशन किया हुआ है, यानी कि पिग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ग्रंट हो जाएगा, हमें पता है। घुरघुराना हिंदी की अगर हम बात करें तो ये ऑप्शन आपका हो गया यहाँ पे एलिमिनेट। हेयर की अगर हम बात करें, यानी कि अगर हम खरगोश की बात करें तो गर्जना तो खरगोश की आवाज नहीं होती, इसकी आवाज होती है squeak, S Q U E A K. Clear? तो ये ऑप्शन भी हो गया आपका एलिमिनेट। चलिए आगे की अगर हम बात करें तो डक की हमें पता है आवाज को क्या बोलते हैं, क्वैक बोलते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। जबकि हम बात करें यहाँ पे पैरेट की, तो पैरेट की आवाज को बोलते हैं स्क्वॉक या फिर टॉक। क्लियर? तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन की बात करें तो डक की जो आवाज होती है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, क्वैक बोलते हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की बात करें तो अल्फाबेट पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है ऑड वन आउट से, तो सीधे सीधे हम बात करते हैं किसकी, प्लेस वैल्यू की। तो प्लेस वैल्यू की हम बात करें तो यहाँ पे बारह, चौदह, दस और नौ, यानी कि यहाँ पे प्लस टू, माइनस फोर और माइनस वन। यहाँ पे अगर हम बात करें तो 18 से 20 यानी कि प्लस टू, बीस से 16 माइनस फोर और यहाँ पे 16 से 15 यानी कि माइनस वन। आगे अगर हम बात करें तो 6 से यहाँ पे हो जा रहा है 8 यानी कि प्लस टू, आठ से हो जा रहा है 4 यानी कि माइनस फोर और यहाँ पे हो जा रहा है माइनस का दो, यानी कि यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे माइनस का होना चाहिए था वन। लास्ट वन की अगर हम बात करें तो चार से हो जा रहा है छह प्लस टू, छह से हो जा रहा है यहाँ पे दो यानी कि माइनस चार और दो से हो जा रहा है एक यानी कि माइनस एक। तो आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बात करते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की जो कि आपका फिगर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान दें तो ये आकृति आपकी क्या कर रही है, मूव कर रही है। और यहाँ पे अगर हम बात करें अभी तक दो भुजाएं थी तो इस बार आपको तीन भुजाएं देखने को मिल रही हैं। अगली बार ये मूव करके आया यहाँ पे तो आपको चार भुजाएं मिली, इट मीन्स अगले में जाएगा तो यहाँ पे आपको पांच भुजाएं दिखाई देंगी। और इस प्रकार आपको एक ही ऑप्शन यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर बी। काफी आसान सा क्वेश्चन था, आसानी से आप इसको बना सकते हैं। बात करेंगे अगले प्रश्न की जो कि आपका कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो फटाफट से यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सेम अप्रोच को फॉलो करेंगे जो हम लोग हर एक क्वेश्चन में फॉलो करते हुए आए हैं। परमिट की अगर हम बात करें तो परमिट को लिखा जाता है G R N I V K. तो अगर आपने कोडिंग डिकोडिंग ठीक तरीके से पढ़ी है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी, तो क्वेश्चन आपको देख के समझ में आ गया होगा। अपोजिट लेटर्स का यहाँ पे लॉजिक आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है एक पैटर्न के साथ में, P E R M I T, एक सेकेंड, यहाँ पे आई का अपोजिट हो जाएगा आर, आई का अपोजिट हो जाएगा आर, ई का अपोजिट हो जाएगा वी, आर का अपोजिट हो जाएगा आई और एम का अपोजिट हो जाएगा एन। पूछा गया अगर हम यहाँ पे वर्ड की बात करें तो पूछा गया किसके लिए, कॉन्ड्यूस के लिए। तो यहाँ पे डी का अपोजिट हो जाएगा डब्ल्यू, यानी कि मिड में आपको देखने को मिलेगा डब्ल्यू, तो आपका ये ऑप्शन एलिमिनेट और ये ऑप्शन एलिमिनेट। इसके बाद अगर हम बात करें बचे हुए विकल्पों की, तो यहाँ पे आपको जो फर्स्ट एलिमेंट है ई का अपोजिट लेटर होता है वी, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न यहाँ पे आपको सिलोगिज्म पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिला। तो यहाँ पे अगर हम बात करें सम बी आर सी की, कुछ बी क्या है, सी है, ऑल सी आर डी, सारे के सारे सी क्या है, डी है। फिर आपको बोला गया सम डी आर ई, कुछ डी क्या है, ई है। और आगे की अगर हम बात करें तो ऑल ई आर एफ, सारे के सारे ई क्या है, एफ। बात करेंगे यहाँ पे हम लोग कंक्लूजन की, तो कंक्लूजन में बोला जा रहा है all B can not be F, सारे के सारे बी कभी भी एफ नहीं हो सकते, तो ये हो जाएगा आपका गलत, क्योंकि अगर हम पॉसिबल स्ट्रक्चर की बात करें तो पॉसिबिलिटी में आप सारे के सारे बी को एफ में आसानी से मर्ज कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो आपका स्टेटमेंट भी क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। तो पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाना भी हम लोगों ने सिलॉक्स में सीखा है। तो पहला वाला आपका हो गया कंक्लूजन यहाँ पे रॉन्ग। और यहाँ पे अगर हम बात करें all D can not be F, सारे के सारे डी कभी भी एफ नहीं हो सकते, तो ये वाला भी हो जाएगा गलत। अगर आंसर की हम बात करें तो neither conclusion one nor two follows, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए, तुक्का नहीं मारना है एग्जाम में, क्योंकि बहुत सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं सिलॉक्स को लेकर के। तो लेक्चर अभी भी आपने अगर लेक्चर को वॉच नहीं किया है तो पहले जाकर के आप सिलॉक्स का लेक्चर देख लीजिए, बिल्कुल डिटेल में आराम से इत्मीनान से हम लोगों ने हर एक बात को, हर एक पॉसिबल स्ट्रक्चर को समझा है वहां पे। तो आसानी से आप क्या करेंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी ठीक ठाक वहीं पे करा दी है, तो कॉन्सेप्ट को आप समझ के आसानी से क्वेश्चन को एग्जाम में बना पाएंगे। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो ये आपका सिलॉक्स का ही क्वेश्चन हिंदी में है, तो अगर आपको लगता है हिंदी में बनाना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्लियर? चलिए अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो मिरर इमेज पर बेस्ड क्वेश्चन है, तो केवल हमें क्या करना है, ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है। तो ई के कारण से यहाँ पे एलिमिनेशन हो गया, फिर अगर हम बात करें यहाँ पे टी के कारण से यहाँ पे एलिमिनेशन हो गया। अगेन अगर हम बात करें तो आपका I N T E N S I V E, okay, I N T E S I N T E S और एन के सीक्वेंस के बेसिस पे यहाँ पे हम क्या करेंगे, एलिमिनेट करेंगे। करेक्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। तो दो तरीके हैं, एक तो सीक्वेंस, दूसरा यहाँ पे जब भी आपको वाटर इमेज बनता हुआ दिखाई दे या कोई भी इमेज एज इट इज जिसका आपका अगर हम बात करें, मैंने बताया था कि दो आ, कोई भी ऐसा इमेज जिसका लेफ्ट और राइट क्या है सेम है, तो उसका जो मिरर इमेज है वो भी क्या बनेगा, सेम बनेगा। जैसे अगर हम बात करते हैं यहाँ पे लेटर ए की, लेटर ए को अगर हम दो भागों से दो भागों में बांटें तो आपको लेफ्ट और राइट सेम दिखाई देगा, इसलिए यहाँ पे आपका मिरर इमेज भी सेम बनता है। और वाटर इमेज की बात करें तो कोई भी ऐसा इमेज जिसका टॉप और बॉटम क्या है सेम है, तो उसका वाटर इमेज भी सेम बनता हुआ दिखाई देगा। तो इसके अलावा आकृतियों में अगर आपको परिवर्तन होता हुआ नहीं दिखाई दे, जैसे कि ई की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एलिमिनेट कर देंगे। वाटर इमेज बनता हुआ दिखाई दे मिरर कर, जैसे कि यहाँ पे आपको टी दिखाई दे तो भी हम क्या करेंगे यहाँ पे एलिमिनेट कर देंगे। यहाँ पे हम टी के बेसिस पे भी इसको एलिमिनेट कर सकते थे। क्लियर। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे आपको एज पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। तो एज आपको ऑलरेडी सौरभ सर पढ़ा चुके हैं, तो केवल मैं प्रश्न को कैसे स्मार्ट तरीके से बनाते हैं इसके ऊपर यहाँ पे डिस्कशन करूंगा, बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा। तो जैसे मैं प्रश्न की अगर बात करूं तो the present age of Ramesh is seven years more than the present age of his wife Sangeeta. यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे रमेश की प्रेजेंट एज की, तो जो रमेश की प्रेजेंट एज है वो क्या है, seven years more than the present age of his wife Sangeeta. यानी कि अगर रमेश की वाइफ की हम बात करें तो वाइफ की एज प्लस सेवन की हम बात करें तो यहाँ पे रमेश की एज आपको बनती हुई दिखाई देगी। आगे की अगर हम बात करें six year hence the age of Ramesh will be three times that of his son. अगर हम बात करें सिक्स ईयर्स के बाद तो रमेश की एज जो है वो कितनी हो जाएगी, थ्री सिक्स कितने टाइम्स यहाँ पे दिया गया, थ्री टाइम्स, थ्री टाइम्स हो जाएगी that of his son's age. यानी कि अगर हम रमेश के सन की एज की बात करें तो रमेश की सन की एज अगर एक है तो रमेश के फादर की एज कितनी हो जाएगी, सॉरी रमेश की एज कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। क्लियर। ये रेशियो आपको यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे की अगर हम जानकारी की बात करें तो यहाँ पे बोला गया है If the present age of Mayank is ten years, तो मयंक की अगर प्रेजेंट एज कितनी है, दस वर्ष है, तो छह वर्षों बाद मयंक की एज कितनी हो जाएगी, सोलह, और उस समय इनके पिताजी यानी कि रमेश की एज कितनी हो जाएगी, इनसे तीन गुना, तो उस समय ये कितने वर्ष के हो जाएंगे, ये हो जाएंगे अड़तालीस वर्ष के। तो छह सालों बाद अड़तालीस वर्ष के होंगे, यानी कि इनमें से अगर हम छह घटा दें तो रमेश की प्रेजेंट एज यहाँ पे हमें मालूम चल जाएगी, जो कि क्या हो जाएगी, बयालीस वर्ष हो जाएगी। और यहाँ पे आपसे पूछा गया है what is the present age of Sangeeta, यानी कि रमेश की वाइफ की हम बात करें तो यहाँ पे रमेश की वाइफ क्या है, इनसे सात वर्ष छोटी है, तो प्रेजेंट एज अगर इनकी बयालीस है तो इनकी वाइफ की एज कितनी हो जाएगी, यहाँ पे थर्टी फाइव ईयर्स हो जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर सी में आपको क्लियरली बनता हुआ दिखाई दे रहा है। बात करेंगे अगले प्रश्न की, जो कि आपका डाइस पर बेस्ड क्वेश्चन है यहाँ पे। तो अगर हम बात करें, पूछा है डी के अपोजिट क्या होगा। डी के अपोजिट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम निकाल लेते हैं पहले और दूसरे, अगर हम यहाँ पे पोजी, पोजीशन से जाते हैं तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा सी का अपोजिट ई। दूसरे और तीसरे से यहाँ पे अगर हम जाते हैं तो हमें मिल जाएगा ए का अपोजिट एफ। तो बच गया हमारे पास एक ही, यानी कि डी के अपोजिट की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा बी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। इस प्रकार के प्रश्नों को हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। चलिए बात करेंगे यहाँ पे हम अगले पूछे गए प्रश्न की। तो यहाँ पे सीधे सीधे आप देख पा रहे हैं थ्री एट जा क्या हो रहा है, यानी कि इनके दोनों के डिजिट का हम आपस में क्या कर दे रहे हैं, मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं। तो थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, फोर फोर जा कितना हो जाएगा सिक्सटीन। काफी आसान सा क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न अगेन आपको कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड देखने को मिल रहा है। वन की अगर हम बात करें तो वन को हम लोग लिखते हैं फिफ्टीन ट्वेंटी एट फिफ्टीन, यानी कि पहले हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाय वन, यानी कि प्लेस वैल्यू लिख दे रहे हैं, फिर उसके बाद हम क्या कर रहे हैं मल्टीप्लाइड बाय टू और मल्टीप्लाइड बाय थ्री। अगेन अगर हम टी की बात करें तो प्लेस वैल्यू ट्वेंटी, डब्ल्यू की बात करें तो ट्वेंटी थ्री का डबल यानी कि फोर्टी सिक्स, फिर हम यहाँ पे बात करें ओ की तो ओ की प्लेस वैल्यू थी फिफ्टीन, जबकि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है फोर्टी फाइव। तो अगर हम बात करें सिक्स को क्या लिखेंगे तो यहाँ पे चौबीस गुणे तीन करोगे तो सेवेंटी टू, दो ऑप्शंस में दिखाई दे रहा है, नौ गुणे दो करोगे तो अट्ठारह, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। जो लास्ट क्वेश्चन है वो आपका यहाँ पे काउंटिंग ऑफ फिगर पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। तो चलो इसको मैं सेपरेट फिगर के माध्यम से आपको आसानी से समझाने का प्रयास करता हूं, जो भी कॉन्सेप्ट हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इस आकृति में कितने त्रिभुज होंगे तो आप आसानी से बता सकते हैं कि हम लोग जितने पार्ट्स में डिवाइड होता है उसका क्या कर लेते थे, डबल कर लेते थे। तो इस प्रकार यहाँ पे अभी तक हमें मिल गए कितने, आठ त्रिभुज। क्लियर। अब आठ त्रिभुज में जब हमने क्या किया, इस प्रकार से एक लाइन खींची तो हमें दो त्रिभुज और मिल गए, और यहाँ पे इस प्रकार से एक लाइन खींची तो दो त्रिभुज हमें और मिल गए, यानी कि प्लस कितना हो जाएगा यहाँ पे फोर।
फिर यहाँ पे जब हमने इसको इस प्रकार से विभाजित किया तो हमें पता है कि यहाँ पे तीन त्रिभुज और हमें बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, एक दो और ये वाले हिस्से को मिला दें तो तीन, यानी कि प्लस हो गए कितने, तीन त्रिभुज और। अब इसके बाद में हमने दो लाइनें और खींची हैं, यानी कि इस प्रकार से जब हम एक लाइन खींचेंगे तो एक तो ये छोटा वाला त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे रहा है, दूसरा हमें ये वाला त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि मिल गए कितने, दो त्रिभुज। और जब दूसरी लाइन इधर से भी हमने खींची तो यहाँ पे भी एडिशनल हमें कितने, दो त्रिभुज बनते हुए दिखाई देंगे, यानी कि एक तो ये छोटा वाला हो गया और एक ये हिस्सा हो गया, यानी कि दो त्रिभुज यहाँ पे इस प्रकार से भी हमें बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। यानी कि कुल त्रिभुजों की संख्या की हम बात करें तो आठ सात पंद्रह और चार उन्नीस, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में क्लियरली बनता हुआ दिखाई दे रहा है। स्ट्रक्चर पे भी आप इसको समझ सकते थे। स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें इस हिस्से की तो इस हिस्से में हमें पता है कितने त्रिभुज हो गए, इस हिस्से में मिलेंगे हमें आठ त्रिभुज। अब आपको ध्यान ये रखना है कि किन त्रिभुजों की गणना हम कर चुके हैं और कौन से त्रिभुज यहाँ पे रह गए हैं। तो यहाँ पे इस प्रकार से जब हमने लाइन डाली तो ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा जो कि काउंटिंग में नहीं आया तो दो त्रिभुज और मिल गए, आठ दो हो गए दस, और इस प्रकार से हमने लाइन खींची तो दस में दो और जोड़ देंगे, हमें त्रिभुज मिल गए कितने, बारह। बन तो तीन रहे लाइन डालने से, लेकिन आठ वाले में आपका ये वाला त्रिभुज क्या हो चुका है, ऑलरेडी काउंट हो चुका है, तो इसको दोबारा से काउंटिंग में नहीं लेना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यानी इस प्रकार त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी, बारह। यहाँ पे भी बन रहे थे कितने, तीन, लेकिन हमें बड़ा वाला त्रिभुज कंसीडर नहीं करना था क्योंकि ऑलरेडी हम आठ में इसको गिन चुके हैं। तो बारह के बाद अगर हम बात करें, जब हमने इस प्रकार से एक लाइन खींची तो यहाँ पे तीन त्रिभुज बनेंगे जो कि काउंटिंग में नहीं आए थे, यानी कि एक तो आपका ये वाला बन जाएगा, एक आपका ये वाला बन जाएगा दो, और एक ये वाला तीन। क्लियर? तो बारह तीन कितने हो गए, पंद्रह। इसके बाद जब हमने ये वाली लाइन यहाँ पे खींची तो एक ये आपको छोटा त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे रहा है और आपको एक ये त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे रहा है जो कि काउंटिंग में नहीं आया था। तो पंद्रह दो हो गए सत्रह, सत्रह के बाद जब एक लाइन हमने इस प्रकार से खींची तो सत्रह में एक जोड़ेंगे तो अट्ठारह और एक ये वाला जोड़ेंगे तो हो जाएगा उन्नीस, यानी कि यहाँ पे त्रिभुजों की कुल संख्या की बात करें तो कितने हो जा रहे हैं, उन्नीस। क्लियर? तो ये था आज का आपका सेशन और आप सभी को कमेंट करके बताना है कि आपके पूछे गए प्रश्नों में से कितने प्रश्न सही हुए। मिलते हैं हम लोग एक और सेशन में कुछ अमेजिंग और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के साथ। तो आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए और किसी भी टॉपिक में लेकर के कोई भी समस्या है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ करके हमसे डिस्कस कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में कुछ और अमेजिंग और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के साथ। Thank you.